Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं most important numericals of the chapter solution, और इसी तरह से हम लोग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और केमिकल काइनेटिक्स के भी सारे इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल करने वाले हैं। I think ये 15 टू 20 न्यूमेरिकल होंगे इस वीडियो में, और इनसे बाहर एक भी न्यूमेरिकल नहीं आएगा। यहाँ पर सारे टाइप हम लोग कवर कर लेंगे, ठीक है ना। और ये सारे के सारे Previous Year Question हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा इस बात को देखते हुए कि हाँ यार बोर्ड में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मैंने इस चैप्टर का डिटेल वन शॉट भी करवा दिया है। अगर किसी बच्चों को एक मुझे सॉल्यूशन का वन शॉट देखना है वो देख सकता है। Detailed as well as short notes आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, Previous Year Question provide कर रखे हैं बेटा, सारे के सारे चैप्टर के एमसीक्यूज प्रोवाइड कर रखे हैं। और अगर कोई बच्चा चाहता है कि मुझे चैप्टर आता है, मुझे सिर्फ ये देखना है क्या क्या है इसमें, एक क्रिस्प रिवीजन के लिए 30 मिनट रिवीजन प्रोवाइड कर रखी है। हाँ, इस लेक्चर के बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स बनेंगे, तो वो नोट्स आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल भा-, जो कि Bharat Panchal सर के नाम से है। और आपके केमिस्ट्री से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, या फिर मुझसे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Bharat Panchal 92 के नाम से। और एक बात बेटा जी, आप सबको पता है कि हमारे Board exam में अब, अ, बहुत थोड़ा सा टाइम बचा है, तो आप अपनी physics, chemistry, maths, biology, English या जो भी आपके सब्जेक्ट हैं उन सभी सब्जेक्ट की बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो अनअकैडमी लर्निंग फेस्टिवल का फ़ायदा उठा के, ठीक है। इसमें जस्ट क्या है, 540 रुपीज़ में आपको 2 मंथ्स का 60 डेज़ का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। आपके सभी सब्जेक्ट बहुत अच्छे से कवर होंगे, उनके previous year question, sample paper, test, बढ़िया वाले नोट्स, सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आप लोग इस फेस्टिवल का फ़ायदा उठा सकते हो, आप लोग ज्वाइन कर सकते हो plus by using code BPLIVE, ठीक है। और इसमें ज़्यादा टाइम मत लगाना क्योंकि क्लासेज उधर भी चल रही हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। Calculate the molarity of 9.8% W by W solution of H two S O four if the density of the solution is 1.02 gram per millilitre. मैं आंसर नहीं बताऊंगा, मैं सिर्फ आपको वे बताऊंगा कि हाँ इस तरह से करना है, क्योंकि देखो यार मैथ्स वाला पोर्शन है वो आपको खुद ही करना पड़ेगा, अदरवाइज ये वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी। तो यहाँ पर एक एक पॉइंट पे आते हैं। 9.8% डब्ल्यू बाई डब्ल्यू का मीन्स क्या है, 9.8% मीन्स क्या है, इसका मतलब है 9.8 gram of H two S O four in 100 gram solution. तो आपको कैलकुलेट क्या करनी है, आपको कैलकुलेट करनी है बेटा जी मोलैरिटी, और मोलैरिटी के लिए आपको वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन चाहिए होता है, मास ऑफ सॉल्यूशन नहीं चाहिए। तो यहाँ पर आप डेंसिटी वाले फॉर्मूले का यूज़ करोगे। डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, density is mass by volume. तो यहाँ से आप लोग इसका वॉल्यूम कैलकुलेट कर सकते हो। वॉल्यूम क्या हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा मास बाय डेंसिटी, है ना। मास कितना दे रखा है आपको, मास दे रखा है 100, सॉल्यूशन का मास 100 ही दे रखा है ना भाई, ये रहा। और डेंसिटी कितनी आई है अभी आप लोगों ने कैलकुलेट ही की है, वो है 1.02। तो यहाँ से आप लोग सिंपल आउट इस क्वेश्चन को कर सकते हो बहुत इजीली। क्या हो जाएगा, मोलैरिटी का फॉर्मूला क्या होता है, washing मशीन 1000 में देगी कौन? Vimla. Washing is mass of solute, mass of solute आप लोगों ने अभी कैलकुलेट ही किया, कितना है? 9.8 gram. Molar mass of H two S O four कितना है? 98 है, इंटू में 1000, एंड वॉल्यूम इन मिलीलीटर कितना है? 100 बाई में 1.02, ठीक है ना। इसका डेसिमल हटाओगे अपॉन में 10 आ जाएगा। 98 से 98 कैंसिल, 1000 से 1000 कैंसिल, ये कितना आ गया? 1.02, और मोलैरिटी है तो मोलर है। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्टेट हेनरी लॉ, हेनरी लॉ आप लोगों को पता है, हेनरी लॉ की कई सारे डेफिनेशन थी। सबसे पहला तो ये था कि mass of a gas dissolved in a given amount of liquid is proportional to the pressure applied, कि कोई भी गैस कितनी डिजोल्व होगी डिपेंड करता है कि मैं उधर कितना प्रेशर अप्लाई कर रहा हूँ। दूसरा क्या था कि, अ, partial vapour pressure of a gas is directly proportional to their mole fraction. अब क्वेश्चन पे आ जाओ, calculate the solubility of CO2 in water at 298 kelvin under 760 millimetre of pressure. तो यहाँ पर आपका वो partial pressure P is equal to K H X वाला लो लगेगा, P is equal to K H, और यहाँ पर ये एक्स क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सोल्यूबिलिटी, ठीक है बेटा। तो यहाँ से अगर आपको सोल्यूबिलिटी निकालनी है तो सोल्यूबिलिटी क्या हो जाएगा भाई, solubility is P by K H, P is partial pressure, pressure कितना दे रखा है आपको, प्रेशर आपको दे रखा है ये रहा 760 मिलीमीटर ऑफ मरकरी, तो यहाँ से 760 आ जाएगा, है ना। और भाई साहब के एच कितना है, ये दे रखा है के एच। अच्छा, क्वेश्चंस के आंसर खुद से कर देना, ठीक है, मुझे पता चले तुम लोगों ने कितना किया है, वो मैटर करता है। देखिए नंबर आएँगे दोनों तरफ की मेहनत से ही। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 ग्राम ऑफ ग्लूकोज, ग्लूकोज दे रखा है, is dissolved in this this and this, at what temperature will this solution boil. तो डाटा को उठाओ। देखिए जब भी कभी आप कोई न्यूमेरिकल करने जाते हो, स्पेशली मैं Board exams की बात कर रहा हूँ, तो बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपका वे, कि आपने वो गिवन क्वेश्चन किस तरह से किया है। तो बेटा जी सबसे पहली बात तो यही है कि गिवन क्या क्या है आपको। सबसे पहले है W B, mass of glucose कितना दे रखा है, 18 ग्राम, ये दिया हुआ भाई, है ना। मोलर मास दे रखा है एम बी, एम बी कितना दे रखा है, 180 gram. Dissolved in 1 kilogram of water, तो यहाँ से मास ऑफ सॉल्वेंट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, मास ऑफ सॉल्वेंट हो जाएगा 1000 gram. At what temperature will this solution boil, T B निकालना है, के बी आपको दे रखा है, के बी कितना दे रखा है, 0.52 केल्विन के जी पर मोल। एक ज्ञान की बात मैं बता देता हूँ कि ये जो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट होता है, ये जो मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट होता है, के बी और के एफ, इनकी वैल्यू डिपेंड करती है नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि इनकी वैल्यू किस पे डिपेंड करती है, इनकी वैल्यू डिपेंड किया करती है बेटा नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे, ठीक है। आगे आ जाओ, अ, boiling point of pure water, यानी कि आपको टी नोट बी आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, 373.15 केल्विन। तो यहाँ से आप लोग क्या लगाओगे, यहाँ से आप लोग फॉर्मूला लगाओगे कौन से वाला, Delta T B, delta T B is equal to क्या होता है, K B into M, K B into M, M यानी वॉशिंग मशीन 1000 में आएगी, कहाँ से आएगी मेरे भाई, वॉशिंगटन से आएगी, है ना। के बी, के बी कितना दे रखा है, 0.52। वॉशिंग, मास ऑफ सॉल्यूट कितना दे रखा है आपको, 18। मोलर मास कितना है इसका, अ, 180 इंटू में 1000 है, और मास ऑफ सॉल्वेंट कितना गिवन है, अगर आप ध्यान से देखो तो, अ, 1000 ही है, ठीक है। ये कैंसिल हो जाएगा, इसका डेसिमल हटाओगे अपॉन में कितना आएगा, इसका डेसिमल हटाओगे अपॉन में आ जाएगा हम्म, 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 100 आएगा। ये एटीन टेन ज़ा वन एट्टी, फिफ्टी टू और बाय में 1000 है, तो ये डेल्टा टी बी कितना आ जाएगा बिरादर यहाँ से 0.052। अच्छा एक और चीज़ मैंने आपको फॉर्मूला शीट भी प्रोवाइड कर रखी है जिसमें सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज एक जगह पर लिख रखे हैं। अच्छा डेल्टा टी बी आ गया है आपका, डेल्टा टी बी का एक और फॉर्मूला होता है T B minus T naught B. तो यहाँ से T B, T B is boiling point of solution, तो वो कैसे हो जाएगा, delta T B plus T naught B. Delta T B कितना आया है, 0.052, और टी नॉट बी कितना दे रखा है, 373.15 मेरे भाई। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Calculate the boiling point elevation. Boiling point elevation निकालना है, यानी आप लोगों को क्या कैलकुलेट करना है इस केस में बेटा जी, इस केस में आपको डेल्टा टी बी कैलकुलेट करना है। Prepare by adding 10 gram of glucose, यानी कि आपको मास ऑफ सोल्यूट दे रखा है 10 gram, molar mass of C A C L two दे ही रखा है, कितना दे रखा है वन वन वन, एक सौ ग्यारह ग्राम पर मोल, और dissolved in mass of solvent कितना दे रखा है, मास ऑफ सॉल्वेंट दे रखा है 200 ग्राम। और क्या है, के बी आपको दे रखा है, K B is 0.52 kelvin K G per mole, बस कर दीजिए। तो और क्या है, आई थिंक और तो कुछ भी नहीं है, हाँ ठीक है। Delta T B is equal to क्या हो जाएगा, अच्छा देखिए यहाँ पर delta T B is equal to होगा I into K B into M. Sir ये आई क्या है, आई बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछले 2-3 सालों से ये नहीं था बोर्ड्स में, इस साल आया है। आई मीन्स है वेंट हॉफ फैक्टर। अब आपको कैसे पता चलता है कहीं पर वेंट हॉफ फैक्टर है कि नहीं? देखिए अगर कहीं पर ऑर्गेनिक एसिड है, ऑर्गेनिक एसिड क्या होते हैं सी डब्ल्यू एच वाले, या फिर कोई सॉल्ट है, मेटल नॉन मेटेलिक पोर्शन है, तो वहाँ पर आई आ जाता है। तो अगर आप यहाँ पर देखो सी ए सी एल टू दे रखा है, सी ए सी एल टू एक सोल्ट है, तो यहाँ पर आपका आई आएगा, और सी ए सी एल टू को अगर आप तोड़ोगे तो ये हो जाएगा सी ए टू पॉजिटिव और ये हो जाएगा टू सी एल नेगेटिव, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। के बी, के बी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 0.52। एम यानी मोलैलिटी, मोलैलिटी क्या होता है, वॉशिंग मशीन 1000 में आएगी, कहाँ से आएगी भाई, वॉशिंगटन से आएगी, है ना। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, अ, थ्री इंटू में zero point five two washing is mass, mass कितना दे रखा है आपको अगर आप ध्यान से देखो तो हम्म, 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 हम्म। टेन, मोलर मास कितना दे रखा है सी ए सी एल टू का ट्रिपल वन इंटू में thousand, and mass of solvent कितना दे रखा है टू हंड्रेड। जितना मुश्किल मैथ है वो मैं कर देता हूँ, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएंगी और टू फाइव जा टेन। मुश्किल मैंने कर दिया है, इसके बाद आप लोग कर देना, कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में आंसर चाहिए मेरे को, डेल्टा टी भी बताओगे आप लोग कितना आया है। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, इस तरह क्वेश्चन आ सकते हैं। Nisha took two solution, one containing seven point five gram of urea, okay, and, uh, the other containing forty two point seven five gram substance Z in hundred gram of water respectively. It was observed that both the solution froze at the same temperature. Calculate the molar mass of G Z. इस तरह के क्वेश्चन देखिए, हर एक टाइप का एक क्वेश्चन हो जाएगा, सो that कि क्वेश्चन किसी भी तरह का आ जाए, आपको ये हो हाँ यार ये कर रखा है, इस तरह का क्वेश्चन आता है मुझे। अगर ऐसा हो जाए कि भाई दो सोल्यूशन लिए हैं, <coughs> दोनों एक्वस सोल्यूशन है, तो मतलब पानी सॉल्वेंट है, और पानी सॉल्वेंट है तो उधर, अ, किसकी बात कर रहे हैं ये, बॉइलिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट, हम्म, फ्रोज, तो जो उनका, अ, मोलल फ्रीजिंग पॉइंट वाला जो कांस्टेंट होगा, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट होगा, वो सेम आएगा। अच्छा दोनों का सेम बोल रहा है वो, तो यहाँ पे delta T F of one is equal to delta T F of two, K F M one is equal to K F M two, K F तो कांस्टेंट दोनों का सेम रहेगा। वॉशिंग मशीन क्या रहेगा, ये डब्ल्यू वन, अच्छा वॉशिंग मशीन एक हज़ार में आएगी, कहाँ से आएगी भाई, वॉशिंगटन से, is equal to K F तो सेम ही हो जाएगा। और इसका ना ये मैं चेंज कर देता हूँ कलर सो that कि तुम्हें थोड़ा सा ईजी रहे। यहाँ पर वॉशिंग मोलैलिटी लिख रहे हैं ना, वॉशिंग मशीन एक हज़ार में आएगी, कहाँ से आएगी भाई, वॉशिंगटन से। तो ये भी सेम है इनका, ये भी सेम है। तो यहाँ से इस केस की जो डब्ल्यू बी, इस केस की जो W B by M B है वो इक्वल होगी इस केस की W B by M B के। तो पहले केस का मास ऑफ सॉल्यूट कितना है सेवन पॉइंट फाइव और उसका मोलर मास कितना दे रखा है सिक्सटी, ये देखो ना seven point five gram of urea sixty. अगला है कितना दे रखा है भाई, अगले का मास दे रखा है, अ, forty two point seven five, अगले का मोलर मास आपको निकालना है, तो एम बी को उधर ले जाओगे, डाटा सोल्व कर लोगे मेरे भाई, इजी है, डरते रहते हैं पता नहीं क्यों। अगला है calculate the freezing point of a solution containing sixty gram. अब, अ, फ्रीजिंग पॉइंट निकालना है आप लोगों ने, तो कैसे कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, Delta T T F is equal to क्या हो जाएगा, के एफ एम, है ना। अब के एफ, के एफ कितना दे रखा आपको, 1.86, एम यानी मोलैलिटी, मोलैलिटी का फॉर्मूला वॉशिंग मशीन 1000 में आएगी, कहाँ से आएगी भाई, वॉशिंगटन से। और ये 1.86, मास ऑफ सॉलिड कितना दे रखा है आपको, 60 ग्राम, मोलर मास कितना दे रखा है 180, ये देखो ना 60 gram of glucose in 180 gram into में 1000, ये मुश्किल है मैं खुद करूँगा। और मास ऑफ सॉल्वेंट कितना दे रखा है आपको, हम्म, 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 250, जीरो से जीरो कैंसिल, 25 फोर जा 100, ये 3 पे चला जाएगा, ये हटा दो 100 आएगा, तो ये तीन छः अठारह, ये 2 और ये सिक्सटी टू इंटू फोर, चार दूनी आठ, छः चौक चौबीस, two forty eight by hundred, तो ये हो जाएगा 2.48, ठीक है ना। तो ये आपका क्या आ गया है, delta T F. Delta T F का एक और फॉर्मूला होता है, अगर आपने देखा हो तो। डेल्टा टी एफ का फॉर्मूला होता है T naught F minus T F. अगर आपको फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन निकालना है तो ये हो जाएगा T naught F minus delta T F, क्योंकि आपको फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन ही तो निकालना है, calculate the freezing point of solution. तो बेटा जी ये क्या हो जाएगा, टी नॉट एफ, अब फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर होता है 100 या फिर 373.15 नहीं होता, 0 डिग्री सेल्सियस होता है फ्रीजिंग पॉइंट, और उसके बेस पे होगा 273.15 माइनस 2.48, जो भी आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं मेरे बबलू। Calculate the mass of ascorbic acid to be dissolved in 75 gram of acetic acid to lower its freezing point by 1.5 degree Celsius. तो मास ऑफ एस्कॉर्बिक एसिड निकालना है, तो कैसे आएगा भाई, तो यहाँ से जो डाटा गिवन है आपको वो देख लो। आपको मोलर मास गिवन है, कितना दे रखा है 176 ग्राम पर मोल, है ना। और मास ऑफ सॉल्वेंट आपको दे रखा है, मास ऑफ सॉल्वेंट कितना दे रखा है, अ, 75 gram. To lower its freezing point delta T F आपको दे रखा है 1.5 डिग्री सेल्सियस। एक चीज़ मैं बता देता हूँ, जो चेंज इन टेम्परेचर है वो चाहे सेल्सियस में दे रखा हो, वो चाहे केल्विन में दे रखा हो, वो एक ही बात होती है। तो इसको आप लोग क्या भी लिख सकते हो, इसको आप लोग लिख सकते हो 1.5 केल्विन, ठीक है ना। तो और क्या है, के एफ आपको दे रखा है, के एफ दे रखा है आपको 3.9 केल्विन के जी, सो सॉरी बेटा, पर मोल। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, delta T F is equal to K F M, है ना। और के एफ एम यानी मोलैलिटी, मोलैलिटी का फॉर्मूला वॉशिंग मशीन 1000 में आएगी, कहाँ से आएगी मेरे भाई, वॉशिंगटन से आ जाएगी, है ना। तो ये डेल्टा टी एफ और इसको उधर ले जाओ, है ना, नहीं वॉशिंग निकालना ना, मास निकालना हमें। तो मास देखो ना, calculate the mass of ascorbic acid, तो मास को एक तरफ रख लो, डब्ल्यू बी को आपने एक तरफ रख लिया, बाकी सब डेल्टा टी एफ इंटू में एम बी इंटू में W A G by K F into में थाउजेंड। अब डेल्टा टी एफ कितना दे रखा है आपको, वन पॉइंट फाइव, मोलर मास कितना दे रखा है one seventy six, mass of solvent कितना दे रखा है सेवेंटी फाइव बाई के एफ कितना दे रखा है थ्री पॉइंट नाइन और इंटू में थाउजेंड है भाई। जो भी आएगा बेटा जी वो मास ऑफ सोल्यूट आएगा। ये आपने सिंपल आउट करके बताना ही है कि हाँ सर ये आ जाएगा। अगला आ जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, a ten percent solution of sucrose in water has freezing point this, calculate the freezing point of ten percent glucose in water if. अब देखिए इस तरह से अगर आप दे रखा हो, आपको एक डाटा दे रखा है, दूसरे डाटा के लिए आपको सॉल्व करना है, ऐसे केस में क्या करोगे आप, कांस्टेंट की वैल्यू निकालते हो फिर उसकी वैल्यू पुट करते हो। चलो मैं बताता हूँ मैं आपको कहना क्या चाह रहा हूँ, आपको एक एक बात समझ में आएगी। देखो तो सबसे पहली बात तो ये है, a ten percent solution of sucrose का मतलब क्या है, ten gram sucrose in hundred gram water, first of all तो ये हुआ है ना। और has freezing point, freezing point of solution आपको दे रखा है, तो टी एफ आपको दे रखा है, टी एफ कितना दे रखा है two sixty nine point one five kelvin. तो यहाँ से delta T F I think आप लोग निकाल सकते हो। डेल्टा टी एफ क्या होगा, T naught F minus T F, T naught F freezing point of pure water इन्होंने दे रखा है, कितना दे रखा है two seventy three point one five, two seventy three point one five minus two sixty nine point one five is equal to कितना आ जाएगा, आई थिंक ये थ्री नहीं फोर कैल्विन आएगा, जहाँ तक मेरा रामानुजन जी के आशीर्वाद से मैथ काम कर रहा है, है ना। हम्म, ठीक है। मोलर मास आपको दे ही रखा है, मोलर मास कितना दे रखा है भाई शुगर का, मोलर मास आपको दे रखा है थ्री फोर्टी टू ग्राम। तो यहाँ से डेल्टा टी एफ का फॉर्मूला लगाओगे क्या रहेगा, के एफ इंटू एम और delta T F is equal to K F into M, यानी मोलैलिटी, मोलैलिटी क्या होगा, वॉशिंग मशीन एक हज़ार में आएगी, कहाँ से आएगी मेरे भाई, वॉशिंगटन से। ये जस्ट ट्रिक है, एक हज़ार में अब बोल देना नहीं आएगी, एक हज़ार डॉलर में आ जाएगी, वॉशिंगटन में डॉलर चलते हैं, अस्सी नब्बे हज़ार बनेंगे वहाँ के, आ जाएगी, ठीक है ना। तो के एफ को इधर रख लो और एक हो जाएगा डेल्टा टी एफ इंटू में डब्ल्यू बी इंटू में डब्ल्यू ए जी बाई, गलत जा रहा हूँ, ये एम भी जाएगा ना ऊपर तो, ये एम भी जाएगा ऊपर, ठीक है। और इधर अपॉन में क्या आएगा, डब्ल्यू बी इंटू में थाउजेंड। तो डेल्टा टी एफ कितना दे रखा आपको, 4 kelvin, molar mass 342, mass of solvent कितना दे रखा है, 100 है ना, 100, मास ऑफ सॉल्यूट 10 इंटू में 1000, क्या बोलते हैं मुश्किल वाला कर दूं, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएंगे, जो भी आएगा यहाँ से के एफ आ जाएगा। अब उस के एफ वाले डाटा को आप अगले उस क्वेश्चन में पुट करोगे, कैसे, आपको दे रखा है 10% ग्लूकोज इन वाटर, तो आप लोग क्या लिखोगे, मास ऑफ सॉल्यूट यहाँ पर 10 होगा, मास ऑफ सॉल्वेंट बेटा जी यहाँ से क्या हो जाएगा बोलो ना भाई, मास ऑफ सॉल्यूट अगर मैं यहाँ से देखूँ मास ऑफ सॉल्यूट कितना हो जाएगा, मास ऑफ सॉल्यूट यहाँ से 10 हो जाएगा, मास ऑफ सॉल्वेंट कितना हो जाएगा, मास ऑफ सॉल्वेंट 100 हो जाएगा। के एफ की वैल्यू आप यहीं से सॉल्व करोगे। <coughs> मोलर मास ऑफ ग्लूकोज इन्होंने दे रखा है, कितना दे रखा है, 180, ठीक है ना। तो यहाँ से डेल्टा टी एफ निकाला जा सकता है, है ना, कैलकुलेट द फ्रीजिंग पॉइंट, और टी एफ भी निकाला जा सकता है। तो के एफ की वैल्यू निकालनी थी इस केस से। अगला क्वेश्चन है, ओके ये अच्छा नहीं किया मैंने, 1 ग्राम, इसको मैं हटा देता हूँ सो that कहीं ये ना हो जाए कि सर ने चीटिंग की। और हाँ मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि हर बार हम एक नए टाइप का क्वेश्चन ही कर रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, 1 gram of a non electrolyte dissolved solute dissolved in 50 gram of benzene lowered the freezing point of benzene by 0.40 kelvin. The freezing point depression constant of benzene is this, find the molar mass of solute. तो गिवन क्या क्या है, सबसे पहली बात चलो गिवन पे। गिवन है 1 gram of non electrolyte solute, यानी कि मास ऑफ सॉल्यूट दे रखा आपको 1 ग्राम, मास ऑफ सॉल्वेंट कितना दे रखा आपको, mass of solvent in gram अगर मैं बात करता हूँ तो 50 ग्राम है, ठीक है ना। और, अ, लोअर द फ्रीजिंग पॉइंट यानी कि डेल्टा टी एफ भी दे रखा आपको 0.40 kelvin. The freezing point depression constant K F दे रखा है 5.12, सब कुछ तो दे रखा है भाई, केल्विन के जी पर मोल। तो कर दीजिए। डेल्टा टी एफ का फॉर्मूला क्या होता है, डेल्टा टी एफ होता है के एफ इंटू एम, एम यानी वॉशिंग मशीन 1000 में आएगी, कहाँ से आएगी भाई, वॉशिंगटन से, ठीक है ना। तो, अ, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट निकालना ना, तो एम बी को इधर रख लो, ये क्या हो जाएगा के एफ इंटू में डब्ल्यू बी इंटू में thousand by delta T F into में डब्ल्यू ए जी। के एफ कितना दे रखा है भाई, 5.12, मास ऑफ सॉल्यूट कितना है 1 इंटू में thousand, delta T F, uh, 0.40 and mass of solvent कितना है 50। मुश्किल काम कर दूँ क्या, लो, और मुश्किल भी कर दूँ क्या, इसका डेसिमल हटाओगे अपॉन में 100 आएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएंगे। और मुश्किल भी कर दूँ क्या, इसका डेसिमल हटाओगे 100, जीरो से जीरो कैंसिल, फाइव टू ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, ये टू, अरे इतने इजीली भी हो जाते हैं न्यूमेरिकल, आप ट्राई करके तो देखो। 256 ग्राम आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है भाई, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए जैसे कि यही क्वेश्चन है, a five percent solution, a five percent solution of cane sugar in water has freezing point this, calculate the freezing point of five percent solution of glucose. अब सुक्रोज के लिए दे रखा है, अब वो पहले टेन परसेंट था, अब फाइव परसेंट के लिए आ गया। सिमिलरली हम इधर भी के एफ की वैल्यू निकाल लेंगे, उसको पुट करेंगे और अगला डाटा सोल्व कर लेंगे। क्या कहना चाह रहा हूँ, फाइव परसेंट सॉल्यूशन का मतलब क्या है? फाइव परसेंट सॉल्यूशन का मतलब है five gram of sucrose in hundred gram solution. NCERT का क्वेश्चन वैसे है। तो यहाँ से मास ऑफ सॉल्यूट आपको पता चल गया कितना है, five gram. Molar mass of solute कितना है, अब सुक्रोज का मोलर मास कितना होता है, थ्री फोर्टी टू होता है, नहीं पता होता तो देख लो, दे भी रखा है थ्री फोर्टी टू। इसके बाद mass of solvent W A, mass of solvent in gram कितना दे रखा है, हंड्रेड ग्राम। और के एफ हमें नहीं पता होगा, वो हमें निकालना पड़ेगा। डेल्टा टी एफ इन्होंने बोल दिया है, आ, क्या, cane sugar in water has a freezing point two seventy one kelvin, यानी कि आपको टी एफ दे रखा है, टी एफ दे रखा है टू सेवेंटी वन। तो डेल्टा टी एफ क्या हो जाएगा, T F minus T naught F, गलत लिख रहा हूँ, T naught F minus T F. T naught F कितना दे रखा है इन्होंने, two seventy three point one five minus T F कितना है, टू सेवेंटी वन, तो आई थिंक ये हो जाएगा two point one five kelvin, है ना भाई। तो यहाँ से आप लोग फॉर्मूला लगाओगे delta T F is equal to क्या, K F into M, K F K F हमें निकालना रहेगा, है ना, और एम यानी मोलैलिटी। वॉशिंग मशीन एक हज़ार में आएगी, कहाँ से आएगी, वॉशिंगटन से, और ये डेल्टा टी एफ है। अब इसको उधर ले जाओ, के एफ को इधर रख लो, तो क्या हो जाएगा, डेल्टा टी एफ इंटू में एम बी इंटू में W A G by K F into में थाउजेंड। और डेल्टा टी एफ कितना है, डेल्टा टी एफ कितना है, कहाँ गया भाई, ये रहा two point one five. Just minute बेटा, मैं थोड़ा सा ना जगह बना दूँ, ये ना हो कि हमें जगह ही ना मिले फिर सोल्व करने के लिए। चलिए, तो डेल्टा टी एफ कितना है, टू पॉइंट वन फाइव है, और इंटू में मोलर मास थ्री फोर्टी टू है शुगर का, मास ऑफ सॉल्वेंट हंड्रेड आएगा, और के एफ कितना दे रखा आपको, हम्म, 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 हम्म। कोई चीज़ मिसिंग तो नहीं है ना यार, हाँ कुछ मिसिंग है ना यहाँ पर, आई थिंक डब्ल्यू भी मिसिंग है। डब्ल्यू बी कितना है, फाइव है, और के एफ कितना दे रखा आपको इन्होंने, के एफ तो हमें कैलकुलेट ही करना है, इंटू में थाउजेंड।
थाउजेंड ये कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो बचेगी, ठीक है ना। तो अब इसको सिंपल आउट कर लीजिए आप लोग, ठीक है ना बेटा। इस तरह से करना होता है, के एफ की वैल्यू आ जाएगी और फिर इस के एफ का डाटा मतलब अगले वाले क्वेश्चन में पुट करो, उसके बाद तो सिंपल है। अगला है next question, a 5% solution of urea जिसका मोलर मास ये दे रखा है, कैलकुलेट द, uh, ऑस्मोटिक प्रेशर। अब इस क्वेश्चन को क्या ही दिक्कत है आपको करना है तो बताइए। 5% सॉल्यूशन ऑफ यूरिया का मतलब क्या है, 5 ग्राम यूरिया इन, अब मास बाय मास नहीं दे रखा तो 100 मिलीलीटर सॉल्यूशन मान सकते हो आप लोग, ठीक है ना। और यहाँ से, अ, पाई निकालना ना, पाई इक्वल टू क्या होता है, C R T, C R T where C का मतलब होता है कंसंट्रेशन या फिर मोलैरिटी। मोलैरिटी का फॉर्मूला क्या होता है, वॉशिंग मशीन 1000 में देगी विमला इंटू में आर इंटू में T. Washing is mass 5 gram urea, molar mass of urea कितना होता है 60 दे रखा है, ये देख लीजिए, ये दे रखा है, ठीक है ना। अ, इंटू में 1000 एंड वॉल्यूम कितना दे रखा है आपको इसका 100 मिलीलीटर है। R zero point zero eight two one, R gas constant लिख दिया, और टी टेम्परेचर कितना है 300 है। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगी, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है ना। हटाओगे अपॉन में 1000 आ जाएगा, 10,000 आ जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो फिर कैंसिल हो जाएंगी, ठीक है ना। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हो आई थिंक इसको। हम्म, थ्री टू जा सिक्स, नहीं नहीं ये कैंसिल नहीं होगा। इसके बाद मतलब कर लेना, यहाँ से आपका ऑस्मोटिक प्रेशर आ जाए। क्वेश्चन देख लेते हैं, इस तरह क्वेश्चन भी बन सकते हैं। Calculate the boiling point of solution when 4 gram of M G S O four. अब M G S O four दे रखा है, इट मीन्स यहाँ पर वेंट ऑफ फैक्टर इंट्रोड्यूस किया जाएगा। Was dissolved in 100 gram of water assuming MgSO4 undergoes complete ionization. अच्छा, एक कंप्लीट आयनाइजेशन वगैरह के कंसेप्ट आता है, इसका मतलब तो श्योरली, ठीक है ना। तो कैसे करोगे भाई, आ, क्या दे रखा है आपको, मास ऑफ सॉल्यूट कितना दे रखा है, mass of solute is 4 gram, और यहाँ से मोलर मास कितना दे रखा है आपको, मोलर मास है एम जी एस ओ फोर का 120, ठीक है ना। और एम जी एस ओ फोर को अगर आप आयंस में तोड़ोगे तो एम जी एस ओ फोर कुछ इस तरह से M G two positive S O four two negative में टूट जाएगा। तो यहाँ पर आई की वैल्यू कितनी आएगी, 2 आएगी। और तो क्या ही है, के बी दे रखा आपको 0.52, तो यहाँ पर आप डेल्टा टी बी निकाल सकते हो। Delta T B equal to क्या हो जाएगा, I into K B into M, और आई आपको दे रखा है 2, के बी आपको दे रखा है 0.52, और एम यानी मोलैलिटी, मोलैलिटी होता है वॉशिंग मशीन 1000 में आएगी, कहाँ से आएगी भाई, वॉशिंगटन से, है ना। और ये 2 इंटू में 0.52 molar mass, uh, mass of solute कितना दे रखा है 4, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट है 120 इंटू में 1000, and molar mass of solvent कितना दे रखा है आपको, हम्म, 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 100 ग्राम ऑफ वाटर दे रखा है ना, ये देखो।
ठीक है, तो यहाँ से हंड्रेड, इसको सिंपल आउट करोगे जो भी आएगा डेल्टा टी भी आएगा। अब डेल्टा टी बी को आप आगे पुट कर सकते हो, है ना, वहाँ से टी भी निकाला जा सकता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बिल्कुल डिट्टो कॉपी है ये वाला। Assuming the complete ionization calculate the expected freezing point. आपको टी एफ निकालना है, तो आई की वैल्यू आपको N A two S O four ten H two को ब्रेक करना आना चाहिए। देखिए N A two S O four को टेन एच टू को जब आप पानी मिलाओगे तो पानी में ही मिल जाएगा। N A two S O four किस में टूटेगा, two N A positive S O four two negative. तो आयंस कितने बने हैं, दो एन ए पॉजिटिव आयन बने हैं और एक एस ओ फोर का आयन बना है। तो आई इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा आपका थ्री। इसके बाद तो वही फॉर्मूला है delta T F equal to I K F M, ठीक है ना। अगला, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। One nineteen point five gram of F C H two C W H is dissolved in nine five hundred gram of water, the depression in freezing point is observe to be one degree Celsius, calculate the degree of dissociation. अब ऐसे केस में डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अगर आपको निकालना है तो ऐसे केस में आपको आई निकालना रहेगा। तो आई कैसे निकाल सकते हो आप, delta T F equal to I K F into M, और आई के एफ कितना दे रखा है आपको one point eight six, delta T F इन्होंने दिया है वन डिग्री सेल्सियस। और मैंने आपको देखो आपने इन्होंने क्या बोला है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, मतलब फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेस हो रहा है, यानी कि वो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट है। और मैंने बोला था चाहे वो डिफरेंस जो होता है, चाहे वो सेल्सियस में दे रखा हो चाहे वो केल्विन में दे रखा हो, बात एक ही है, आप केल्विन में ले सकते हो। ये वन केल्विन हो गया। और एम यानी मोलैलिटी, मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, वॉशिंग मशीन एक हज़ार में आएगी, कहाँ से आएगी भाई, वॉशिंगटन से आएगी। हम्म, तो यहाँ से आप लोग सिंपल आउट कर सकते हो, क्या भाई बताइए क्या होगा। तो पुट कीजिए डब्ल्यू, तो ये वन ही है, वन is equal to आई और ये one point eight six into में W B mass of solid कितना दे रखा है nine point five gram, molar mass आपको कितना दे रखा है सेवेंटी एट इंटू में thousand, and mass of solvent water कितना दे रखा है फाइव हंड्रेड ग्राम। तो यहाँ से जो भी आएगा बेटा जी वो आपकी आई की वैल्यू आएगी। तो यहाँ से आप डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकाल सकते हो, alpha, alpha is I minus one to one by N minus one, इस तरह से। तो यहाँ से आई की वैल्यू आ जाएगी वन बाय, और अल्फा जो भी आएगा वो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है, वो जीरो पॉइंट समथिंग करके आएगा या जो भी, ठीक है ना। आप उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके आप परसेंटेज भी निकाल सकते हो, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन की परसेंटेज भी आप लोग सिंपली वहाँ से क्या कर सकते हो बेटा जी, निकाल सकते हो। क्लियर है, आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट अभी हमारे पास हम्म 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 ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन को भी किया जा सकता है। Calculate the freezing point of solution when 1.9 gram of MgCl2 was dissolved in 50 gram of water assuming MgCl2, तो फ्रीजिंग पॉइंट वाली बात है, तो आई कितना हो जाएगा MgCl2 के केस में, Mg टू पॉजिटिव है, टू सी एल नेगेटिव है, तो आई कितना हो गया बेटा जी, यहाँ से आई आपका थ्री हो गया। इसके बाद कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हम्म, 3.9 ग्राम ऑफ बेंजोइक एसिड है, ये भी बिल्कुल डिट्टो सेम है। वेंटो फैक्टर आई की वैल्यू आप लोग निकाल लोगे और उसके बाद प्रेडिक्ट करोगे। एसोसिएटेड डिसोसिएटेड मैं बताता हूँ, जो सोल्ट होते हैं वो सारे के सारे डिसोसिएट होते हैं और जो ऑर्गेनिक एसिड होते हैं वो सब एसोसिएट होते हैं। क्लियर है ना? आगे मूव करें, नेक्स्ट बात करते हैं। जैसे कि क्वेश्चन आ गया भाई, अब इस क्वेश्चन को आप लोग कैसे कर सकते हो। अ सॉल्यूशन कंटेन 5.85 ग्राम, मैं एक क्वेश्चन कराता हूँ सो that तुम्हारी ज़्यादा हेल्प हो जाए। 5.85 ग्राम ऑफ NaCl, यानी कि इधर से मास ऑफ सॉल्यूट कितना है 5.85 ग्राम, और मोलर मास कितना दे रखा है आपको, वो दे रखा है 58.5। ऑस्मोटिक प्रेशर पाई कितना दे रखा है 4.75। टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस है, तो टी कितना निकाल सकते हो आप लोग, हम्म, अ, 300 kelvin. Calculate the degree of dissociation, degree of dissociation निकालनी है तो पहले आई निकालना पड़ेगा। Pi is equal to I into C into R into T. I और सी मोलैरिटी होता है, मोलैरिटी इज वॉशिंग मशीन 1000 में देगी, कौन देगी, विमला, इंटू में आर इंटू में टी पाई। पाई इन्होंने दे रखा है, आई थिंक पाई दे रखा है 4.75। आई और W B mass of solute कितना आएगा, मास ऑफ सॉल्यूट आपका आ जाएगा five point eight five, molar mass है 58.5 इंटू में 1000, एंड वॉल्यूम कितना दे रखा है, वॉल्यूम पर लीटर की ही बात कर रहे हैं वो, तो वॉल्यूम आपको 1000 मिलीलीटर ही दे रखा है। आर गैस कांस्टेंट कितना है, 0.082 है। टेम्परेचर कितना है, 300 है। जो भी आएगा यहाँ से आई की वैल्यू आएगी बेटा, और आई की वैल्यू आ गई है तो उसके बाद आप लोग पुट कर सकते हो सिंपली। देखिए मैं बताता हूँ, अगर आपको कभी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन या एसोसिएशन कैलकुलेट करना है, मान के चलो आपको डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकालना है, अगर सोल्ट है जैसे कि NaCl वो सोल्ट है, वहाँ पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन आएगा तो इसका फॉर्मूला होगा I minus one by N minus one, ठीक है। और अगर आपको डिग्री ऑफ एसोसिएशन निकालना आए तो ये I minus one by one by N minus one, इस तरह से। क्लियर है। अब ये एन कैसे निकाल लोगे, जैसे कि NaCl है, NaCl में आपका एन कितना हो जाएगा, <coughs> ये आपका हो जाएगा 2, आपका A L C L three है, ये कितने आयंस में टूट सकता है, यहाँ पर एन आपका हो जाएगा फोर, तो आई की वैल्यू निकाल के पुट कर लेना इन केसेस में, और क्या ही दिक्कत आ रही है। तो दैट्स ऑल, ये थे हमारे सारे के सारे सॉल्यूशन के Numericals. स्टिल कुछ भी डाउट आप कमेंट सेक्शन में बता देना, अलग से वीडियो बना दूंगा कि हाँ यार बच्चों को यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है। बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care, जय हिंद।